श्री शिवाय नमस्तेभ्यम दोस्तों, भगवान शिव जी आपकी हर मनोकामना पूरी करें, इसी कामना के साथ आज का वीडियो हम शुरू करेंगे दोस्तों। तो क्या दोस्तों आप भी रोज़ पूजा करते समय अपने घर के मंदिर में अगरबत्ती जलाते हैं? अगर जलाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। हिंदू शास्त्र में अगरबत्ती जलाने का, पूजा करते समय अगरबत्ती जलाने का कहीं भी कोई विशेष महत्व नहीं बताया गया है। अगर आप भी रोज़ पूजा करते समय अगरबत्ती जलाते हैं तो आज ही इसे बंद कर दें, क्योंकि हिंदू शास्त्र में अगरबत्ती जलाना शुभ नहीं माना जाता है। इसका वैज्ञानिक नज़रिया भी आपके साथ इस वीडियो में बहुत ही डिटेल में शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा ध्यान से अंत तक सुनिएगा। पूजा पाठ में अगरबत्ती हर कोई जलाता है, लेकिन कुछ धार्मिक कारणों की माने तो ऐसा करना अशुभ है। जानते हैं आखिर किन कारणों से अगरबत्ती नहीं जलानी चाहिए और इसका विकल्प क्या है? हिंदू धर्म में पूजा पाठ के दौरान सभी दीपक धूप जलाने के साथ ही अगरबत्ती भी जलाते हैं। अगरबत्ती की खुशबू मन मोह लेती है, लेकिन अगरबत्ती बनाने के लिए कुछ हानिकारक केमिकल्स का भी प्रयोग किया जाता है, जो सेहत के लिए और सांस से संबंधित समस्याओं को बढ़ा सकता है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए पूरी तरह से हानिकारक है। क्या आप जानते हैं कि धर्मशास्त्रों में पूजा आराधना के समय अगरबत्ती जलाना पूरी तरह से अशुभ माना गया है और वर्जित भी माना गया है? दोस्तों, इसके पीछे धार्मिक और वैज्ञानिक कारण हैं। चलिए जानते हैं कि आखिर क्यों अगरबत्ती जलाना अशुभ माना गया है, वर्जित माना गया है हिंदू शास्त्रों के अनुसार। तो दोस्तों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बांस जलाने से वंश का नाश हो सकता है। ऐसे में पूजा के समय अगरबत्ती के बजाय आप धूप जलाएं। बांस को हिंदू धर्म में, हिंदू शास्त्र में बहुत ही ज़्यादा महत्व दिया गया है, बहुत ही महत्वता है बांस की, इसीलिए जो है वो पूजा के समय हमें अगरबत्ती नहीं जलानी चाहिए। ऐसी भी मान्यता है कि बांस से बनी चीज़ों को जलाने से पितृदोष लग सकता है। ऐसे में अगरबत्ती में भी बांस का प्रयोग होता है, इसलिए इसे जलाने से बचना चाहिए तथा अंतिम संस्कार करते समय भी बांस का प्रयोग किया जाता है। इस पर शव यात्रा निकाली जाती है, तो बांस को जलाना अशुभ माना गया है। और भी बता दूं दोस्तों कि बांस का उपयोग शादी या अन्य किसी शुभ अवसर पर मंडप बनाने पर, जो हम शादी के समय जो टोकनी डाला वगैरह पूजा के समय तैयार करते हैं, वे सारी चीज़ें भी बांस से बनी होती हैं और ये सभी चीज़ें बहुत ही शुभता का प्रतीक होती है। इन सभी चीज़ों को हम पूजा के समय पूजते हैं, इनमें अक्षत रोली, चंदन वगैरह लगाते हैं और ये सारी चीज़ें बांस से बनी होती है और इसे पूजा में पूजा जाता है, इसलिए बांस को जलाना अशुभ माना गया है। फेंग शुई में भी बांस के पौधे का काफ़ी महत्व बताया गया है। यह भाग्य को जगाता है, जीवन में तरक्की, सकारात्मकता लाता है। ऐसे में बांस को जलाना दुर्भाग्य का कारण बन सकता है। इसी वजह से अगरबत्ती ना जलाएं पूजा करते समय, पूरी तरह से इसे रोक लगा दें। अगर आप पूजा करते समय अगरबत्ती जलाते हैं तो अगरबत्ती की जलाए आप धूप जलाएं, सूखी धूप जला सकते हैं। सूखी धूप जलाने से भी घर के वातावरण में शुद्धता आती है, नकारात्मकता जाती है घर से और सकारात्मकता आती है। आप पूजा के दौरान अगरबत्ती की जगह धूप जलाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाएगा। इसमें सुख शांति बनी रहती है, दोष दुख दर्द तनाव नकारात्मकता दूर होती है। धूप जलाने से ग्रह भी शांत होते हैं, ग्रह दोष दूर होते हैं। जो लोग प्रतिदिन पूजा पाठ करते हैं वे अगरबत्ती की बजाय धूप जलाएं और अपने ग्रह नक्षत्र ठीक करें, अपने घर में सुख शांति लाएं, अपने वंश की बढ़ोतरी के लिए प्रार्थना करें और कृपया करके अगरबत्ती जलाना बंद करें दोस्तों। तो दोस्तों ये संपूर्ण जानकारी मैंने आपके साथ इस वीडियो में शेयर की है। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपका एक छोटा सा लाइक हमें प्रेरित करता है और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने ही चैनल Deepika's Tips Corner को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। धन्यवाद दोस्तों।